माता के किरपा आप सब पर बनी रहे ऐसी मेरी कामना है पिछले कुछ वर्सों में माता वश्यों देवी के दर्खन के लिए देश विदेश से आने वाले सब्धालों की आत्रा सुवम तथा मंगल में बनाने के लिए अनेक कदम उठाए गए मैं मानता हूं कि ये सभी कारे माता के किरपा से ही पूर्ण हुए है स्राइन बोर्ड के मेंबर्स, हरिकारी स्राइन बोर्ड परिवार के सभी सदस्यों के समर्पन भाव के कारण उनके सहयोग के कारण ये काम पूरा हो सका है आज अस्थापना डिवस पर मैं उन सभी का विन्दन भी करता हूं तथा गुर्गुल के आशार्य और विद्यार्थियों को हर्दयक की असीम गहराई उनसे वधाई देता हूं जीवन का मूल आधार जो है वो जिग्यासा है हमारी संस्कृती में भी कहा गया है कि हर एक इंसान चैतन्य है लेकिन उस चैतन्य का तब तक आभास नहीं होता है जब तक सच्चे गुरु से मिलना न हो जाए गुरु से मिलने का अर्थ भी यही है कि चैतन्य के सहज अन्भो का द्वार खुल जाए गुरू से मिलने का सीधा सीधा मतलब है सिस्य अब उस विराठ तस्तितों को देख सकेगा, समझ सकेगा दिन प्रत दिन उसके कान उसकी जिग्यासा बढ़ेगी और वह सरधावान होता जाएगा माता वैशनुदेवी गुरुकुल की स्थापना उसी जिग्यासा की नीव को मजबूत करने और उससे उत्पन होने वाली प्रग्या की अविव्यक्ति के लक्ष के साथ की गई थी गुरुकुल में भी शात्रों को वैदिक और माडर्न तोनों विशयों में नहित ग्यान द्वारा अपनी जिग्यासा को नई धार देने का उसर मिलता है माता वैशनुदेवी गुरुकुल के विद्यार्थियों को यह अच्छन उपलब्द हो रहा है और आज मैं कह सकता हूं कि वो सरधावान होकर नेतिक मूल्यों को आत्मसात करने की दिशा में प्रयात्न कर रहे हैं और मैं मानता हूं कि चरित निर्मान से ही रास निर्मान संभो है निरंतर बदल है विश्व ने आज अनेक चुनोतियों को देखा है अनेक चुनोतियां आज हमारे सामने खड़ी है विशे इस रूप से सिक्षा के छेत्र में जो चुनोतियां है या मैं कहूं कि यह छेत्र चुनोतियों से अच्छूता नहीं है और वहां भी बदलाव की वर्तन को अपनाया है साइंस और संसकार की पढ़ाई साथ-साथ कर रहा है और मैं बार-बार ये कहता हूं कि संसकार और साइंस का मिला जर्वा सरूप ही असली और सही सिक्षा पद्धती है इसली हमें बिना डरे हुए नई पिड़ी को संसकार और साइंस के मिले जुले सरूप के रूप में विक्सित करना होगा ताकि समाज में नई रचनात मक्ता पैदा हो शिक्षा पद्धती एजुकेसिन सिस्टम जिस दिन परिवर्तन के भय से मुक्त हो जाएगा तथा नए सिलेबस नई परनालियों को अपनाना सुरू कर देगा यकीन है मुझे इन इतिक मुल्य और वाइज्यानिक सोच समाज के हरस्तर तक पहुंच सकेंगे आर्थिक समाजिक विकास के साथ हम आत्मी कुर्थान के दिसा में भी आगे बढ़ सकेंगे पिछले कुछ वर्षू में इस लक्ष के साथ गुर्कुल ने अनिक मौडन सब्जेक्स भी सुरू किये हैं और अब सिलेबस में मौलिकता तारकिकता तथा वाइज्यानिकता को ही स्थापित किया गया है गुर्कुल के विद्यार्थियों आज अपनी सनातन परंपरा से भी यहां के विद्यार्थि उतने ही परचित हैं जितना वो साइंस के विभिन विशियों से और इसलिए मैं गुरुकुल की सिक्षा को संपूर्ण व्यक्तित्व के निर्मान की सिक्षा कई बार कहता हूँ संपूर्ण व्यक्तित्व से ही स्रजन सीलता का जन्म होता है भारत वर्स के हजारों वर्स के इतिहास में इस बात पर विशेश रूप से बल दिया गया था भौतिक प्रगती के साथ साथ आध्यात्मी प्रगती भी हो इसलिए हमारे देश ने अन्य सब्वेताओं के मुकाबले सैकणों वर्स पुरू अनेक ऐसे इन्विंसन किये थे उसे ही माइने में समग्र विकास पर बल देते थे और हमें गरो होना चाहिए कि अध्यात्मी गुरू और प्राशीन भारतिय वई यानिक और हमारे गणितग्यने वेस्टर्न कंट्री से हजारों वर्स पूरू उन विष्णों पर मानावता का मार्ग दर्शन किया था जो दुनिया के दूसरे देशों के पास नहीं था मैं एक बार पुन स्री माता वैश्वन देवी स्राइंग बोर्ड तथा स्री माता वैश्वन देवी गुरुकुल के स्थापना दिवस की आप सबको हरदे से सुब कामनाई देता हूँ धन्यवाद जय ही